डियर फ्रेंड्स, ये है आपका इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर ट्वेल्थ क्लास का, महाराष्ट्र बोर्ड का सेट है जो है इसका बी है। इससे पहले हमने ए सेट का सोल्यूशन अपलोड कर दिया है, लेकिन इस बी सेट का सोल्यूशन अभी हमने बनाया नहीं है, हम बना के जल्दी ही अपलोड कर देंगे। चलिए देखते हैं बी सेट में कौन कौन से क्वेश्चन आए थे। सेक्शन वन की बात करें तो इसमें रीडिंग स्किल, ग्रामर, वोकैबुलरी और नोट मेकिंग और समरी राइटिंग का जो पूरा का पूरा जो है वो आप देख पाएंगे कौन कौन से क्वेश्चन आए थे। तो रीड करना था आपको ये फर्स्ट एक्टिविटी को और एक्सट्रैक्ट को, इसको, उसके बाद में इसके जो आंसर्स दे आपको देने थे। तो यहाँ पर ये आपका जो है इसको पहले पूरा पढ़ना पड़ेगा आपको। Right on time the next day everyone gather at the gate of garden. At the time king had told them, the guards opened the gates and had hand, handed out the sacks. Men, women and children started roaming around the beautiful garden. इस तरह से आपको ये पूरा का पूरा पैसेज पहले पढ़ लेना है। इसको पढ़ने के बाद में ही आपको जो है इसके जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो समझ में आएंगे। तो ये आपका एक पैसेज आया था, इसको पढ़ना था पहले। और उसके बाद में देखिए इसके ट्रू एंड फॉल्स पूछा गया था। जैसे पहला ए वन जो है पार्ट, इसमें ट्रू एंड फॉल्स पूछा गया है। तो इसमें पहला सेंटेंस जो है everyone gathered late at the garden, at the gate of garden. तो ये फॉल्स है या ट्रू है, लेट आए थे या नहीं, ये आपको पूरा का पूरा मैसेज यहाँ पे जो है पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद ही पता चलेगा। Everyone emptied their sacks of fruits they had collected the earlier. और थर्ड है आपका people walked up to their king happily. और लास्ट जो ट्रू एंड फॉल्स का था उसमें पूछा गया the stream was narrow but current was strong. तो ये आपको इसमें से ट्रू एंड फॉल्स सेलेक्ट करना था इस पैसेज को पढ़ने के बाद में। तो आपको इस इसके बाद में आपके जो क्वेश्चन ए टू पूछा गया था उसमें इसी में से पूछा गया है फाइंड आउट द रीजंस। उसमें से आपको रीज़न क्या करना है, देखिए everyone emptied their sacks of fruit they had collected earlier dash. यहाँ पे आपको जो है इसका फाइंड आउट द रीज़न आपको बताना है। इसी तरह सेकंड है the people stood by the stream for a long time scratching their heads dash, यहाँ पे दिया हुआ है। थर्ड जो है पॉइंट आउट करना था, point out two instances from the passage showing greedy nature of people. People के जो आ, आ, क्या कहते हैं ग्रीडीपन को आपको इसमें दिखाना है, वो नेचर आपको बताना है। इसमें से टू इन इन सेंटेंस जो है आपको बताने हैं। और उसके बाद इन सेंटेंस के बाद में आपको बताना है ए फोर में pick out pick out the qualifying word from the extract for the following nouns. तो इन नाउन्स के लिए आपको जो क्वालिफाइंग वर्ड है जो इससे मैच करेंगे उनको आपको बताना है। Mangoes, apples, pomegranates and flowers. Fifth जो है इसके बाद में आपको जो क्वेश्चन है पर्सनल रिस्पॉन्स का, इसमें आपको देना है greed for money is the commonly tendency of people, explain in brief. Sixth जो है इसमें ग्रामर सेक्शन से पूछा गया, इसी में से rewrite the following sentences in the way of instructed. तो यहाँ पे देखिए क्या पूछा गया, they stop juicy apples and plump mangoes hanging from the trees. तो rewrite sentence using not only but also को प्रयोग करना है इसमें। Everyone gathered at the edge at the gate of the garden. तो फ्रेम करना है W H question to get underline part as an answer. तो इसको आपको अंडरलाइन पार्ट को आंसर की आंसर में पाना है, तो इसके लिए आपको डब्ल्यू एच वाक्य बनाना है, ठीक है। उसके बाद में आ जाइए ग्रामर सेक्शन की बात करें तो do as directed. तो इसमें क्या है, she was serving as dash clerk in dash State Bank of India, rewrite using appropriate articles, इसमें आपको भरना है। She has, she was service, service serving as dash clerk in dash State Bank of India, यहाँ पे आपको इसको भरना है। दूसरा है आपका Nashik city recorded 52.7 mm rain dash the hours dash 3:30 P M and 7:30 P M on Friday, fill in the blanks with suitable prepositions इसमें लगाना है आपको। उसके बाद थर्ड जो पूछा गया, grandpa said to Meenu I I am going for walk, are you willing to come with me, तो चेंज इनटू इनडायरेक्ट नैरेटर जो है आपको करना है इसमें। सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो देखिए, read the firstly activity and extract then do all the activities. तो इसमें क्या करना है, फिर से आपको यहाँ पे ये एक्सट्रैक्ट दे रखा है, once upon a time the animal decided they must do something heroic to meet the problems of new world. तो इसको आपको इस एक्सट्रैक्ट को पूरा पढ़ना पड़ेगा और इसके बाद में इसमें से ही आपको जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो आपको बताने हैं। तो चलिए देखते हैं इस एक्सट्रैक्ट को के क्वेश्चंस जो पूछे गए थे वो क्या थे। तो यहाँ पर चूज़ करना है आपको जो मैसेज सेंटेंस अप्रोप्रिएट जो इसके अनुसार सूट करेंगे। The same skill should not be use for all measures their performance. Second है आपका private schools are good to develop individuals interest. और थर्ड है the same curriculum should be given to all for better result. और फोर्थ है आपका trying for all the subjects irrespective of the individuals interest may lead for frustration. ठीक है, तो इसमें आपको ये सारे के सारे अप्रोप्रिएट सेंटेंस जो है आपको चूज़ करने थे। उसके बाद में ए टू में आ जाइए तो कंप्लीट करना है आपको रीज़न के साथ में। तो the duck was average in swimming because, यहाँ पे रीज़न आपको देना है। और the squirrel could not score only C in climbing because, इसका भी आपको रीज़न देना है जो एक्सट्रैक्ट में आपको मिल जाएगा। ए थ्री की बात करें, गैस करना है तो guess the result of the prairie dogs if they had been given admission in the animal school and support your suggestion with the facts from the extract. इसके बाद में फोर्थ है वोकेबुलरी से, तो fill in the blanks with the appropriate words given in the box rewrite. तो यहाँ पर ये ऑप्शंस दे रखे हैं। पहला क्वेश्चन है जो इसमें देखेंगे, Varun who top the college was declared. तो यहाँ से अगर हम बात करें तो इसमें आ जाएगा वैलेडिक्टोरियन। और सेकंड जो है इसमें आ जाएगा the curriculum of the school should involve more activities subject. Third और या फिर इसमें द एडमिनिस्ट्रेटर आ जाएगा, हाँ the administrator of the school इसमें आएगा। थर्ड में आ जाएगा curriculum, poor performance in the example develop curriculum among the students. ठीक है, तो ये भी आ सकता है, लेकिन यहाँ पे गलत आएगा, ये जिसने भी गलत लगाया, यहाँ फ्रस्ट्रेशन अमोंग द स्टूडेंट्स आ जाएगा। It is necessary to curriculum the program so that it will be successful, यहाँ पर आपका ये आ जाएगा। तो पहले में पहला ही आ जाएगा, उसके बाद में सारे के सारे आ जाएंगे। पर्सनल रिस्पॉन्स देना है, suggest in about fifty words at least two way to make the learning enjoyable. इसके बाद में ग्रामर सेक्शन की इसी में से आई है जो रिराइट द फॉलोइंग सेंटेंसेस। तो क्या करना है, the eagle was a problem child and was disciplined severely, तो make it complex sentence. An abnormal eel could swim exactly in exceedingly well, तो rewrite the sentence using able to. Note making में आ गया आपका, जैसे समरी इसको पढ़ना है आपको एक्सट्रैक्ट को, इसके बाद में नोट मेकिंग आपको करनी है। तो चलिए इसको पहले देख लो आप। सुधा मूर्ति वाज बॉर्न 19 अगस्त 1950, ये वाला है जो पैसेज, इसको पढ़ना है। सुधा मूर्ति के बारे में पूरा चीज़ बताई जाएगी आपको। इसके बाद में अब इसके जो एक्सट्रैक्ट के हिसाब से जो है चीज़ें पूछी जाएंगी। तो यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है, अर्ली लाइफ एंड एजुकेशन। तो यहाँ पे बर्थ प्लेस बताना है, एजुकेशन जो है उसने जो किया था वो बता दिया है यहाँ पे। इसके बाद में एजुकेशन के बाद में थोड़ा सा आपको और जो डिटेल है ब्लैंक स्पेस में डालना है। फिर कैरियर में आ जाइए, करियर में डैश स्पेस में आपको कंप्लीट करना है और बी थ्री में सोशल एक्टिविटीज़ जो है उसको भी आपको कंप्लीट करना है। तो वो सारे सारे एक्सट्रैक्ट से आपको करने पड़ेंगे। Read the first activity, read the extract and then do all the activities. तो इसमें ट्रू फॉल्स आपको बताने हैं। आपका जो है ये है कंटामिनेटेड और polluted soil affect human health through direct contact with soil और via inhalation of soil contaminants which have vaporised. तो ये आपकी जो ज़मीन है अगर वो पॉल्यूटेड है तो उसके इफेक्ट के बारे में यहाँ पर हेल्थ हजार्ड्स के बारे में सब कुछ बताया जाएगा इस पैसेज में। इसको पढ़ना है ध्यान से पूरा पैसेज। उसके बाद में आपको ट्रू एंड फॉल्स पहला जो क्वेश्चन पूछा गया देखिए आपका, animal man manure does not have any evil effect on ground water. Second है आपका pollution related health consequences depends on the immunity of the exposed population. Third है only mercury is to be blamed for kidney damage. और फोर्थ है आपका soil contamination is a potential health hazard. तो ये आपको फोर्थ चारों क्वेश्चन के ट्रू एंड फॉल्स इसी में से मिल जाएंगे, इनको आपको देख करके आंसर देना है। इसी तरह से आपका पैसेज आएगा आपके एग्जाम 2021 में भी। अब आगे बात करें explain explain the given extract how soil pollution affect drinking water. और ए थ्री में है आपको find out find out the reason from the passage why we should avoid chemicals to kill insects. ठीक है, वो आपके फसलों में चले जाते हैं केमिकल्स, उसकी वजह से बहुत सारी परेशानी होती है, सब कुछ इसमें लिखा हुआ है। फोर्थ है वोकेबुलरी। तो इसमें कॉलम ए और कॉलम बी को जब आप मैच करेंगे तो आपको जब तक पैसेज पता नहीं होगा तब तक तो आप मैच भी नहीं कर पाएंगे, और चाहें तो वैसे भी थोड़ा सा कर, कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा सा जो है बेसिक आइडिया होगा तो भी। उसके बाद पर्सनल रिस्पॉन्स की बात करें तो इसमें आपको suggest two steps to keep away from the uses of chemical in home. तो ये आपको जो अपने घरों में कौन सी दो ऐसे उपाय बताएंगे या स्टेप्स बताएंगे जिससे केमिकल्स का उपयोग घर में हम दूर कर सकें। ग्रामर में आ जाइए, rewrite the following sentence instruction जो दिया गया उसके हिसाब से potentially greater threats are poses by the Infiltration of soil contamination, तो इसको बिगिन करना है the infiltration of soil contamination dash dash and rewrite करना है आपको। इसके बाद में there is an entire spectrum of further health effect, rewrite using present perfect tense. इसके बाद आ जाइए, ये क्या है आपका प्रेजेंट प्रेजेंट परफेक्ट टेंस नहीं है, प्रेजेंट टेंस ही जो वर्ड है प्रेजेंट टेंस में दिया है, उसको प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में कंप्लीट करना है। समरी है तो समराइज द अब सॉरी इसी पैसेज को आपको समराइज करना है। Health and ground water problem, bad effect of chemicals, industrial and man made concentration, pollutants related diseases. तो इसके हिसाब से एक समरी समरी आपको बना देनी है। सेक्शन टू की बात करें पोइट्री में, तो इसमें भी आपका एक्सट्रैक्ट आता है, इसको पढ़ना पड़ेगा आपको। इसको पढ़ने के बाद में आपके जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो कुछ इस तरह से टेबल बनी हुई है, बॉक्सेस बने हुए हैं, इनको फिल करना है पूरा का पूरा पढ़ने के बाद। तो इसमें आपको जो मेन पॉइंट है मेंटलिटी ऑफ सुबर्बन, ठीक है, सुबर्बन मिडिल क्लास पीपल क्या होगा, इसके चार जो है ऑप्शंस राइट हैं वो आपके पैसेज में गिवन है, वहाँ से देखना है। पोइटिक एडवाइस में आ जाइए, फिगर ऑफ स्पीच ये आपको जो है आपको दे रखी है, इसको पढ़ना है और इसमें पोइटिक एडवाइस पता नहीं है। क्वेश्चन नंबर ए थ्री जो है उसको पढ़ते हैं। पर्सनल रिस्पॉन्स का क्वेश्चन है, middle class people are ambitious and active in our country, explain your review या व्यूज इन ब्रीफ। उसके बाद में पोइटिक क्रिएटिविटी आपको ए फोर में करनी है। The world order sorry the word order in line number one and three has been change, it is an instance of invention, compose two lines of your own using invention in blank lines. The virtues and vices I celebrate dash dash dash, और उसके बाद में the refrigerator we overwhelm dash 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 दे रखा है, तो इसको कंप्लीट आपको करना है। सेक्शन थर्ड की बात करें रैपिड रीडिंग एंड कंपोजिशन, तो इसको आपको पहले आपको एक्सट्रैक्ट को रीड करना है, समझना है। इसके बाद में देखिए चलिए अब क्या क्या पूछे जाते हैं इससे आंसर, वो भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। तो चलिए पहले ये देखते हैं हम लोग जो है इस एक्सट्रैक्ट को आपने पढ़ने के बाद में कितना याद किया। अब अब इसके बाद में आपसे जो है यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं पॉज करके। तो ए वन है ट्रू फॉल्स पूछा गया है, the lady standing in the doorway was Mrs Green, और उसके बाद में the lady wanted to stay on the day in Green's hotel, और उसके बाद Miss Kellner convinced all that Mister Green was not a philanderer. उसके बाद में there are no good relations between mister Mrs Mrs Green and her father. A two में पूछा गया convert into dialogue, convert the above extract into a dialogue form. पहले आपको जो है यहाँ पे देखिए नीचे जो है ये लिखा है ना, ये आप देख रहे हैं ये वाले सारे डायलॉग, इस तरह से आपको उसको फॉर्म करना है। उसके बाद रीड, यहाँ पे आपको एक्टिविटी को रीड करना है। अब डायलॉग फॉर्म में दिया हुआ है, ठीक है, अब डायलॉग फॉर्म में दिया है तो अब इसको आपको वैसा पैसेज बोल देगा बनाने के लिए। ये भी कभी कभी क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। पहले आपको इन सब चीज़ों को पढ़ना है, जब तक आप खुद नहीं पढ़ेंगे आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। वीडियो को पॉज करें, आराम से पढ़े एक्सट्रैक्ट को।
अब आ जाइए हम आगे इसके क्वेश्चंस देखते हैं, ठीक है। ये आपका पूरा का पूरा है, यहाँ पे आ जाइए नीचे देखिए, कंप्लीट करना, complete the following sentence, the white grinning things were actually dash, उसके बाद में the name of the little prize exhibit was dash, और the awful screamers came from dash dash. तो आपको बताना है इसमें क्या क्या आएगा। और फोर्थ है there was only a single boy who did not get scared, he was, कौन था वो आपको बताना है। तो इसके बाद में बी टू में है convert the dialogue into the story, convert the above extract into a story form. तो अभी आपको मैंने बताया था ये एक्सट्रैक्ट फॉर्म में, ये आपका जो है डायलॉग फॉर्म में लिखा है और आपको बनाना है इस तरह की स्टोरी जैसे ये लिखा हुआ है, ऐसी बनानी है आपको, ठीक है। ये आपको समझाने के लिए बता दिया मैंने, जो मैंने बोला था कि ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपको पूछ लिए। अब आ जाइए जो है सेक्शन फोर राइटिंग कम्युनिकेशन में, तो राइटिंग में है लेटर राइटिंग, तो इसमें से दो ऑप्शन दे रखे हैं, दोनों में से जो मर्जी आप लिख सकते हैं। तो Mohan Mohini Pandey, roll number 74 of class 12th arts, has to attend his her sister's wedding ceremony held at his her home town and needs a leave of absence for 5 days. Imagine yourself a Mohan Mohini and write a letter to the principal SPW Arts and Commerce College Akola requesting him to grant the leave of absence for 5 days. तो मैंने 2019 के भी क्वेश्चन पेपर के जो सॉल्यूशंस बनाए थे उसमें भी कुछ इस तरह का ही क्वेश्चन पे पूछा गया था, तो आप उसको भी देख सकते हैं, आपके पास बुक है उसमें से भी आप इंजॉय कर सकते हैं इसको। अब आगे सेकंड पूछा गया, your junior college is situated at narrow but busy road causing traffic congestion and pollution, noisy horns, constant traffic disturb the class. Write a letter of complaint to chief officer municipality of your town to suggest some solution. ये वहाँ पे आपको जो है उस रोड के हिसाब से, रोड तो हटा नहीं सकते ना कॉलेज हटा सकते हैं, तो आपको एक सजेशन लेटर लिखना है, ठीक है। इसके बाद में बी पोर्शन में आ जाइए, write any one of the following. तो अपील करनी है in the honourable flood situation, sorry in the horrible flood situation situation the Kerala state suffered a huge loss. Kerala में भी आया था uh, एक तूफान, आपको पता ही है। तो your organisation has arrange a rally to raise funds to help the flood affected people in Kerala. Prepare an appeal for the people to contribute to the funds with the help of the following points. इसमें purpose of the rally, time and place of the rally, leading responsibilities या पर्सनैलिटीज़, और उसके बाद में रिक्वेस्ट फॉर डोनेशन और ऐड your own points. आपके जो है इसमें चीज़ें बताना। एक उम्फान उम्फान इम्फान करके एक तूफान आया था अभी, तो वो आपके जो वेस्ट बंगाल है वहाँ पे भी आया था, आपने देखा ही था, अभी अभी न्यूज़ आई थी। और न्यूज़ राइटिंग में आपको draft a news on any one of the following headlines giving in the giving deadline intro and continuing graph. तो teachers day celebration in Adarsh school, इसके ऊपर आपको लिखना है। और strike of bus drivers paralysis state, अब इसको आपको भी डिस्क्राइब करना है, तो ईजी आपको जो भी है वो उसमें से आपको लिखना है। काउंटर व्यू, तो read the following view section and develop a counter view section in about 120 word, suggest a suitable title. इन सभी के सोल्यूशंस हम बता देंगे, लेकिन थोड़ा टाइम बाद में। व्यू सेक्शन है जो है आपका मोबाइल Should be allowed in classroom. Mobile are good source of information, they are easy to handle, they provide videos to understand the topic, information can be easily exchanged. ठीक है, और इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र जो है, look the tree diagram given below और write the short paragraph about Kaldari in 120 word, suggest a suitable title. तो इसमें क्या है, cleanness, energy resources, milk cooperative, rain water harvesting, massive awareness device. फिर उस, उसको एनर्जी को फिर आपको सोलर एंड विंड एनर्जी से जोड़ना है और को मिल्क कोऑपरेटिव जो है उनको मिल्क चिलिंग सेंटर्स से जोड़ना है। इसके बाद में मैसिव अवेयरनेस ड्राइव जो है इसको tree plantation anti alcoholic drive से जोड़ देना है। इसी तरह से आपको नीचे जो पूरी ट्री है इनको जोड़ करके एक आपको पैराग्राफ 120 वर्ड्स में लिख देना है, जो कि इन्हीं वर्ड से बन जाएगा केवल एक एक लाइन बनाने से। इंटरव्यू क्वेश्चन और इस उसकी बात करें तो इसमें college has invited dietitian on the occasion of World Health Day. Imagine you are the editor of your college magazine taking interview of the dietitian. Frame a set of 8 to 10 question to interview him or her. उसके बाद में आपको केवल 10 ही क्वेश्चन स्टेप बनाने हैं जिसमें आप उनसे क्वेश्चंस पूछेंगे। स्पीच ड्राफ्टिंग की बात है जो यहाँ पे पूछा गया है, imagine your college organising a speech competition on your the topic of disappearing birds. Prepare a speech in about 100 words with the help of the following points: role of bird, cause behind their disappearance, and third है ways to call them back, और आपका फोर्थ जो है ऐड योर आइडियाज़। तो यहाँ पर डिसअपियरिंग वर्ड्स जो हैं इसके बारे में अगर आपको लिखना था तो जिसने आपने जो रोबोट मूवी आई थी रजनीकांत की सेकंड पार्ट, उसमें इस डिसअपियरिंग बर्ड्स के बारे में ही पूरी कहानी रची गई है। तो थैंक यू वेरी मच। ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सारे के सारे जो विषय हैं उनके आपके जितने पेपर से हमने डाल दिए हैं, बहुत सारों के सोल्यूशंस भी डाल दिए हैं और कुछ के सोल्यूशंस जो रह गए हैं उसको हम जल्द ही प्रोवाइड कर देंगे। बने रहिए इस चैनल के साथ में। 2019, 2018, 2020 के क्वेश्चन पेपर्स आपको इस चैनल पे अवेलेबल मिलेंगे और नहीं मिलेंगे तो आप हमें कमेंट जरूर करिए। कोई भी लिंक आपको नहीं मिलती तो हमें कमेंट कर दे। Thank you very much for watching this video.